हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम dr.gajendra purohit और आज मैं आपके सामने जून CSIR NET 2024 से रिलेटेड कुछ बड़े बदलाव होने वाले हैं उसके बारे में अपडेट देने वाला हूं, जो कि रिलेटेड रहेगा Mode of Exam के बारे में, एग्जाम Pattern क्या हो सकता है, Eligibility क्राइटेरिया क्या होने वाला है, मतलब थोड़े से चेंजेस यहाँ पे दिख रहे हैं उसके बारे में, प्लस एक्सपेक्टेड नोटिफिकेशन डेट क्या हो सकती है और एग्जाम डेट क्या हो सकती है, इसके बारे में मैं आपको अपडेट देने की कोशिश करूंगा। काफी टाइम से CSIR NET के स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं, उनका अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया। यूजीसी का नोटिफिकेशन आ चुका है और उसमें बहुत सारे बड़े बदलाव देखने को मिले हैं। प्लस वहां पे जो एग्जाम है वो सिर्फ एक दिन में होने वाला है। पहले वहां पे जो एग्जाम था वो लगभग 12 से 15 दिन में हुआ करता था, ऑनलाइन एग्जाम हुआ करता था, बट वहां पे बहुत सारे चेंजेस इन्होंने किया है। तो उसके हिसाब से CSIR NET में क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं, कुछ Pattern में भी बदलाव हो सकता है, इसकी वजह से थोड़ा सा डिले हो रहा है, तो वो भी मैं आपको अपडेट करने की कोशिश करूंगा। तो सुन शुरू करते हैं। सुन, सबसे पहले बात करेंगे कि जो एग्जाम का Pattern है वो ऑनलाइन रहेगा या ऑफलाइन रहेगा। यूजीसी नेट के अंदर 83 सब्जेक्ट्स होते हैं और वहां पे पहले ये एग्जाम ऑनलाइन हुआ करता था और ऑनलाइन में बहुत ज्यादा मैनेजमेंट का दिक्कत आता है और सेंटर में जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपर फैसिलिटी नहीं होती थी, और इवन CSIR NET में भी ऐसे बहुत सारे इश्यू हुए हैं जहां पर ऑनलाइन एग्जाम में बच्चों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। इस वजह से एनटीए इस बार इस एग्जाम को ऑफलाइन कंडक्ट करने जा रहा है। यूजीसी नेट के जितने भी पेपर्स है उसका एग्जाम ऑफलाइन कंडक्ट होगा और वो एक दिन में कंडक्ट कराया जाएगा। प्रॉब्लम ये आती है कि जो जून वाला सेशन होता है इसके अंदर बहुत सारे एग्जाम अलाइन होते हैं जो कि सेंट्रल लेवल के एग्जाम होते हैं, और जैसे IIT JEE NEET exam है और भी अलग-अलग एग्जाम्स यहाँ पे रहते हैं, उसकी वजह से ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करना कहीं ना कहीं चैलेंजिंग होता है, तो इस वजह से इसको ऑफलाइन कर दिया गया है। तो इसके हिसाब से CSIR NET का एग्जाम भी ऑफलाइन होने की संभावना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऑनलाइन एग्जाम में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती थी और सेंटर बहुत दूर दूर होते थे और सेंटर पे प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी नहीं होने की वजह से कहीं ना कहीं एग्जाम डेट को लेके भी एक प्रॉब्लम होती थी, क्योंकि जैसे अभी यूपीएससी का एग्जाम है या जेईई का एग्जाम है या नीट का एग्जाम है या और भी अलग-अलग एग्जाम है जो कि कंडक्ट होते थे, तो इसलिए CSIR NET का एग्जाम भी ऑफलाइन हो सकता है। मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, ऐसी संभावना है, राइट। अब आपके मन में सवाल ये उठेगा कि सर CSIR NET में वर्चुअल कैलकुलेटर मिलता था, सर हमें क्या मिलेगा? तो भैया मैं आपको बता दूं कि पहले CSIR NET exam में कैलकुलेटर अलाउ नहीं था, तो हो सकता है बिना कैलकुलेटर से ही आपका ऑफलाइन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। वैसे आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि CSIR NET का एग्जाम ऑफलाइन होना चाहिए या ऑनलाइन होना चाहिए? आप मुझे कमेंट करके यहाँ पे बता सकते हैं, क्योंकि ऑनलाइन में बहुत सारे बच्चों की बहुत सारी दिक्कतें होती है। मतलब स्टूडेंट साल भर इतनी मेहनत करके जाता है और वहां पे अगर नेटवर्क प्रॉपर कनेक्ट नहीं हो पा रहा है या अगर आप ऑनलाइन एग्जाम से अवेयर नहीं है तो आपको कहीं ना कहीं चैलेंजेस नजर आते हैं। तो मेरे हिसाब से ये बदलाव सही भी है, पर यहाँ पे एक ही चैलेंज है जो कि वर्चुअल कैलकुलेटर का है, जो कि कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के लिए हो सकता है कि, अ, सीएसआईआर इसके बारे में सोचेगा, बट मुझे ऐसा लगता है कि जो एग्जाम है वो ऑफलाइन होने की संभावना बन सकती है। उससे कहीं ना कहीं डेट की प्रॉब्लम आने वाली नहीं है फ्यूचर में, क्योंकि अभी हमेशा पिछले दो साल से CSIR NET का जो नोटिफिकेशन होता है वो हमेशा कुछ टाइम के लिए डिले होता है, बिकॉज वहां पे उनको डेट्स और सेंटर वहां पे प्रॉपर तरीके से एलोकेट नहीं हो पाते हैं। और जब लास्ट टाइम में भी क्या होता है कि नोटिफिकेशन आ जाता है बट एडमिट कार्ड और सेंटर एलोकेशन में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम एनटीए को फेस करनी पड़ती थी बिकॉज ऑफ सेंटर। तो मुझे लगता है कि ये, ये जो मूव है ये नुकसान देने वाला नहीं है, फायदे वाला ही है। बाकी इसके बारे में आप क्या सोचते हैं आप मुझे कमेंट करके यहाँ पे बता सकते हैं। तो यहाँ पे पहला जो बदलाव है वो ऑफलाइन का हो सकता है एग्जाम। अब बात करते हैं सुन Eligibility क्राइटेरिया के बारे में। तो ये बहुत ही अच्छा मूव है यूजीसी का। अगर आप चार साल का डिग्री कोर्स कर रहे हैं बीएससी, तो आप यहाँ पे सीधा net exam के लिए एलिजिबल है, आपको यहाँ पे मास्टर्स करने की आवश्यकता नहीं है, आप उसके बाद पीएचडी कर सकते हैं। यहाँ पे पहले यूजीसी का नोटिफिकेशन आया था जिसमें चार साल के डिग्री कोर्स वाले को पीएचडी के लिए एलिजिबल माना गया। तो कोई भी स्टूडेंट अगर फ्यूचर में पीएचडी करना चाहता है, रिसर्च फील्ड में जाना चाहता है, अगर वो फोर ईयर डिग्री कोर्स कर रहा है तो वो net exam के लिए एलिजिबल है। पर हां, जिस फील्ड में आप रिसर्च करना चाहते हैं उस फील्ड में ही आपको net exam देना होगा। मान लीजिए आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स है, अगर आप मैथमेटिक्स फील्ड में रिसर्च में जाना चाहते हैं तो आप मैथमेटिक्स ऑप्ट कर सकते हैं CSIR NET exam के लिए। इसी प्रकार से जो स्टूडेंट फिजिक्स और केमिस्ट्री में अपना करियर बनाना चाहता है या लाइफ साइंस में बनाना चाहता है तो उसके हिसाब से यहाँ पे सब्जेक्ट को ऑप्ट कर सकता है, उस सब्जेक्ट में वो एग्जाम दे सकता है। इसमें यहाँ पे जो Eligibility क्राइटेरिया है उसके फोर ईयर डिग्री कोर्स में 75% से ऊपर उसका स्कोर होना चाहिए। अगर उसके ग्रेजुएशन में 75% एग्रीगेट स्कोर नहीं हो रहा है तो वो इस एग्जाम के लिए एलिजिबल नहीं माना जाएगा। 5% जो रिलैक्सेशन है वो एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट्स के लिए और ओबीसी स्टूडेंट्स को दिया गया है। मतलब अगर कोई भी एससी, एसटी या ओबीसी कैंडिडेट है, अगर उसके 75 की जगह 70% भी है तो वो यहाँ पे एलिजिबल माना जाएगा, राइट। तो ये बहुत ही अच्छा मूव है यहाँ पे जो कि किया गया है। एक और यहाँ पे बहुत बड़ा अपडेट है जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि अगर कोई भी स्टूडेंट चार साल का डिग्री कोर्स कर रहा है और वो net exam देता है तो वो जेआरएफ के लिए एलिजिबल है, वो पीएचडी के लिए एलिजिबल है, मतलब पीएचडी करेगा तो उसको जेआरएफ मिलेगा, बट वो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल नहीं माना जाएगा। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल होना है तो उसको मास्टर्स करना पड़ेगा, राइट। तो ये एक बहुत बड़ा बदलाव जो कि यहाँ पे नजर आता है। स्टूडेंट बात करें यहाँ पे कि पेपर पैटर्न के बारे में, तो पेपर पैटर्न यहाँ पे चेंज हो सकता है। यूजीसी नेट के अंदर नेगेटिव मार्किंग पहले भी नहीं होती थी और अभी भी उन्होंने मेंशन करा है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। सीएसआईआर के जो पेपर पैटर्न में, जैसे अभी पार्ट ए में जनरल एप्टीट्यूड आ रहा है, पार्ट बी में एमसीक्यू आ रहा है, पार्ट सी में एमएसक्यू आ रहा है, तो इसमें हो सकता है थोड़े बहुत चेंजेस हो, पर हाँ सिलेबस चेंज होने की संभावना नजर नहीं आती, क्योंकि अगर सिलेबस चेंज करना है तो उनको प्रायर इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी कि भाई हाँ नेक्स्ट सेशन से ऐसा होगा, इस सेशन में ऐसा नहीं होगा। तो पेपर पैटर्न में थोड़ा सा बदलाव यहाँ पे हो सकता है। हो सकता है कभी कुछ ऐसा हो कि नेगेटिव मार्किंग कुछ कुछ पोर्शन में हट जाए या कुछ और नया सेक्शन ऐड हो जाए, जैसे एनएटी टाइप का जो सेक्शन है जो कि GATE एग्जाम में होता है, सीएसआईआर में नहीं होता है, तो हो सकता है कि ऐसा कोई सेक्शन यहाँ पे ऐड हो जाए। थोड़े बहुत पैटर्न में यहाँ पे बदलाव नजर आ सकते हैं। अब बात करते हैं सुन नोटिफिकेशन के बारे में। तो वैसे मैंने जो एक्सपेक्ट किया था नोटिफिकेशन कि अप्रैल लास्ट वीक में आ जाना चाहिए और अभी अप्रैल लास्ट वीक बाकी है, पर कुछ बदलाव जो कि अभी यूजीसी net exam में देखने को मिले हैं, हो सकता है ये बदलाव सीएसआईआर भी कर रहा हो, क्योंकि यूजीसी और सीएसआईआर का ऑलमोस्ट Pattern एक जैसा चलता है, तो यूजीसी के Pattern को सीएसआईआर भी फॉलो करता है। हाँ, थोड़ा बहुत उसमें चेंजेस होते हैं, बट हाँ ऑलमोस्ट उसी टाइप को फॉलो किया जाता है। तो यहाँ पे चेंजेस की वजह से या हो सकता है थोड़ा बहुत और कुछ Pattern में चेंजेस कर रहे हो या फिर इस पर रिसर्च कर रहे हो कि एग्जाम ऑफलाइन कराना चाहिए या ऑनलाइन कराना चाहिए, इस वजह से थोड़ा सा नोटिफिकेशन डिले हो रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो नोटिफिकेशन आपका वो अप्रैल लास्ट या मई फर्स्ट वीक में 100% आ जाना चाहिए। एग्जाम की जो डेट है, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम जून महीने में है, तो हो सकता है कि exam date first week of July या लास्ट वीक ऑफ जून हो सकता है, क्योंकि ऑलमोस्ट एग्जाम डेट में ज़्यादा बड़ा कुछ नहीं है कि सर अभी नोटिफिकेशन नहीं आया तो एग्जाम इतना जल्दी कैसे हो सकता है। पिछली बार भी ऐसा हुआ था कि जैसे नोटिफिकेशन आया उसके डेढ़ महीने बाद एग्जाम हो गया था। तो भैया अभी दो महीने के अंदर अंदर एग्जाम ये करवा सकते हैं। तो जैसे ही मान लीजिए अब मई फर्स्ट वीक में एग्जाम का नोटिफिकेशन निकलता है तो आपका first week of July exam होने की संभावना यहाँ पे बनती है। वैसे आपके हिसाब से नोटिफिकेशन कब आ सकता है और जो भी बदलाव यहाँ पे किए गए खास करके ऑनलाइन से ऑफलाइन मोड में जा सकते हैं, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं प्लीज कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। दूसरा, जो 4 ईयर डिग्री कोर्स को इन्होंने एलिजिबल किया है उनका 75% यहाँ पे मिनिमम Eligibility क्राइटेरिया रखा है कि जिसका स्कोर 4 ईयर डिग्री कोर्स में 75% है तो वो net exam सीधा दे सकता है और अपना पीएचडी कर सकता है थ्रू जेआरएफ, पर वो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल नहीं माना जाएगा, उसके लिए उसको मास्टर्स करना पड़ेगा। और तीसरा, यहाँ पे एग्जाम का जो पेपर Pattern है उसमें चेंजेस थोड़े बहुत हो सकते हैं। तो यार ये सब बातें मुझे बतानी थी, प्लस एग्जाम के डेट के बारे में मैंने आपको अपडेट दिया। आप इन सभी के बारे में क्या सोचते हैं आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बहुत जल्दी मैं CSIR NET का क्रैश कोर्स भी लेके आने वाला हूं, और अगर आप अभी भी हमारा कोर्स ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो इसमें फाइव ट्रिपल नाइन में आपको हमारा जून 2024 का कोर्स मिल जाएगा। अगर एग्जाम डिले होता है तो ये जो वैलिडिटी इस कोर्स की वो बिल्कुल एक्सटेंड कर दी जाएगी, तो उसको लेके परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आप जून एंड दिसंबर का लेना चाह रहे हैं तो टेन ट्रिपल नाइन में आपको हमारा कोर्स मिल जाएगा, जहां पे लाइव, रिकॉर्डेड, पीडीएफ, डीपीपी सब कुछ हम आपको प्रोवाइड करते हैं। अगर आप IIT JAM exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिक्स ट्रिपल नाइन में आपको हमारा IIT JAM 2025 का कोर्स एंड IIT JAM 2026 का कोर्स टेन ट्रिपल नाइन में आपको हमारा मिल जाएगा। बाकी हमारी जो बुक्स है ये अमेजोन एंड फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, जहां पर फ्लिपकार्ट पे हम रिजनेबल प्राइस में हमारी बुक्स को दे रहे हैं, जहां पे शॉर्ट नोट्स बुकलेट है, प्लस ये हमारी कॉम्बैट सीरीज की बुक है, इनको आप बाय कर सकते हैं। मैथ्स केयर ऐप पे कैसे सब्सक्रिप्शन लेना इसका डिटेल वीडियो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। स्टूडेंट CSIR NET से रिलेटेड मैंने बहुत सारे अपडेट्स यहाँ पे दे रखे हैं, तो उसकी पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। यहाँ पे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे जाके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.